सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। चलिए सो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vivo के V23 phone के Always On display के बारे में। हाँ दोस्तों, Always On display के बारे में हम बात करने वाले हैं, कैसे आप अपने Vivo के V23 phone के सेटिंग से आप Always On display को इनेबल कर पाओगे। तो मैं आपको इसी के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो फाइनली दोस्तों हम बात करने वाले हैं Vivo के V23 phone के Always On display के बारे में। हाँ दोस्तों, Always On display को आप कैसे इनेबल करोगे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके पास Vivo का V23 phone है, आप चाहते हो उसमें Always On display को इनेबल करना एंड लगाना चाहते हैं अपने Always On display को, तो मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप यहां पे इनेबल कर पाओगे। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास Vivo का V23 phone है, मैं इसी फोन में आपको बताने वाला हूं। और मेरे पास Vivo का V23 phone है तो मैं आपको बताऊंगा अपने डिस्प्ले पे आप यहाँ पे अपना नाम भी लिख सकते हो। सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको पूरे फुल डिटेल में बता देता हूँ। तो आपको क्या करना होगा, जाना होगा अपने फोन के सेटिंग में। आप जैसे अपने फोन के सेटिंग में आते हैं उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। अब नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डायनामिक इफेक्ट का ऑप्शन। तो डायनामिक इफेक्ट पे आप जैसे आते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे इस वाले ऑप्शन पे नहीं मिलता आपको, यहाँ पे आएंगे जो कि ये लाइटिंग वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे Always On display आपका ऑफ होगा, तो यहाँ से आपको इस तरीके से ऑन कर लेना है। अब यहाँ पे आपको कुछ ज़्यादा आइकन वगैरह देखने को नहीं मिलता है, यहाँ पे आपको डायनामिक इफेक्ट वगैरह लाइट वगैरह देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे ऑन Always On display का जो ऑप्शन है यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको इस सभी फीचर्स को इनेबल करना है, कैसे आप अपने डिस्प्ले पर अपना नाम भी लिख पाओगे। तो जैसे कि यहाँ पे आपको आना है बैग, उसके बाद आपको जाना है आई थीम में। आप आई थीम में जैसे आएंगे उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे जो कि लोकल लोकल नीचे मिल जाएगा आपको लोकल Always On display पे। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ढेर सारे आपको जो कि Always On display का वॉलपेपर वगैरह देखने को मिल जाता है, आप इसको लगा सकते हो एंड यहाँ से आप इनेबल करके अप्लाई कर सकते हो, जो कि मेरे फ़ोन में सक्सेसफुल अप्लाई हो चुका है। तो जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, नीचे मिल जाता है, आप अपने डिस्प्ले पे अपना खुद का नाम भी लिख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं अपना नाम लिख लेंगे एंड इसको आप जैसे यहाँ पे नाम लिखेंगे तो आप यहाँ पे नाम लिखने के बाद आप यहाँ पे जिस तरीके से आप अपने नाम को सेट करना चाहते हैं उस तरीके से रख सकते हैं। कलर स्टाइल वगैरह जो भी आप रखना चाहते हैं अपने हिसाब से नाम को रख सकते हैं, आप अपने हिसाब से मैनेज वगैरह कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप कलर वगैरह लगाना चाहते हो तो अपने हिसाब से नाम लिखकर कलर वगैरह लगा सकते हैं। तो ये भी फीचर्स आपको देखने मिल जाता है। एंड यहाँ पे आप नाम लिखना चाहते हो तो यहाँ से आप नाम लिख सकते हो एंड यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे और आपका जो नाम यहाँ पे सेव हो जाएगा। अब अपने फ़ोन को यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे Always On display and अपने फ़ोन को जब आप लॉक करते हैं, अब लॉक करके आप अपने फ़ोन को जैसे यहाँ पे देखेंगे तो हमारा फ़ोन कुछ ही देर में ऑलवेज ऑन पे होगा और हमारे फ़ोन में देखने को मिल जाएगा यहाँ पे।
तो जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे फोन पे हमारा नाम लिखा हुआ आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपने फोन में Always On display को यूज कर पाओगे। तो फाइनली दोस्तों इस तरीके से आपको साइड में स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। तो यहाँ पे अगर और भी स्टिकर वगैरह लगाना चाहते हैं, ये वाला जो आपको स्टिकर मिल जाता है एंड ये वाला स्टिकर मिल जाता है Vivo के V23 phone में, एंड यहाँ पे आपको ये स्टिकर मिल जाता है। तो इनमें से किसी भी स्टिकर को आप अप्लाई करके आप अपने फ़ोन को जैसे लॉक करते हैं और अपने फ़ोन को जैसे यहाँ पे देख सकते हो तो हमारे फ़ोन में Always On display काम कर रहा है। तो इस तरीके से आप Always On display को अप्लाई करके यूज कर सकते हो, स्टिकर वगैरह लगा सकते हो। कुछ इसमें पुराने भी स्टिकर देखने को मिल जाते हैं, कुछ नए भी देखने को मिल जाते हैं, तो जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो फाइनली दोस्तों इन नाम जो आप लिखना चाहते हो तो नाम इस तरीके से आप अपने Always On display पे आप अपना नाम भी लिख सकते हो। तो अपने Vivo के V23 phone में नया यहाँ पे आपको ये वाला जो देखने को मिल जाता है, हम देख सकते हैं यहाँ पे नया वाला जो हमारे फोन में ये वाला देखने को मिल जाता है। तो फाइनली दोस्तों इस तरी-, इसी तरीके से आप Always On display को यूज कर पाओगे एंड अपने फोन में अप्लाई कर पाओगे, जो कि नया हमें दो तरीके का मिल जाता है। तो हम यहाँ पे अपने फोन को लॉक करते हैं और यहाँ पे हमारे फोन में देखने को मिल जाता है। तो बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है इसका Always On display. तो फाइनली दोस्तों आप अपने फोन में इसको यूज कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कैसे आपको अपने फोन के सेटिंग से Always On display को यूज करना एंड आपके फोन के सेटिंग में सिर्फ जाके आप Always On display को ऑन कर सकते हो। उसके बाद आपको अप्लाई करने के लिए एंड इनेबल करने के लिए जाना होगा अपने फोन के आई थीम में, वहां से आप ऑलवेज ऑन इस डिस्प्ले के स्टिकर वगैरह अपने डिस्प्ले पर नाम वगैरह लिख सकते हो, सब कुछ यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो फाइनली दोस्तों आप लोग को पूरे फुल डिटेल में यहाँ पे समझा दिया हूँ। आई I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए सो आज के लिए इतना ही। I hope अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के इन प्रेस करना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए सो फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय दोस्तों।